नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
तारक मेहता का उल्टा चश्मा सीरियल पिछले पंद्रह सालों से दर्शकों को इंटरटेन कर रहा है। तारक मेहता, जेठालाल, चंपकलाल सोढ़ी, भिड़े, टप्पू, अंजलि, बबीता और अय्यर जैसे किरदार फैंस का दिल जीत चुके हैं। लेकिन एक किरदार है जो बीते कई साल से शो का हिस्सा न होने के बावजूद उसका नाम तारक मेहता उल्टा चश्मा के फैंस की जबां पर रहता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं दयाबेन यानी दिशा वकानी की, जिनके शो में दोबारा एंट्री करने की खबरें जोरों पर थी। वहीं हाल ही में शो का एक प्रोमो भी शेयर किया गया था, जिसमें जेठालाल दया का स्वागत करने की तैयारी करते दिखे थे। लेकिन लेटेस्ट एपिसोड से लगता है कि फैंस के सपनों पर पानी फेर दिया, जिसके चलते शो को बॉयकॉट करने की मांग उठ गई। दरअसल बीते कई दिनों से शो में दयाबेन के स्वागत की तैयारी देखने को मिल रही है। वहीं जेठालाल ही नहीं, गोकुलधाम सोसाइटी के सभी सदस्य एक्साइटेड नजर आ रहे थे। लेकिन लेटेस्ट एपिसोड में एक बार फिर जेठालाल का सपना टूटता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि दयाबेन की एंट्री नहीं हुई। इसके चलते वह काफी मायूस नजर आ रहे हैं। बस फिर क्या था, जेठालाल की मायूसी देख फैंस का गुस्सा बढ़ गया। वहीं ट्विटर यानी एक्स पर फैंस ने मेकर्स और प्रोड्यूसर असित मोदी को खरी खोटी सुनाना शुरू कर दिया। एक यूजर ने लिखा, जनता माफ नहीं करेगी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।